चलिए इस वीडियो में जान लेते हैं कि Mathematics के कौन-कौन से पार्ट या ब्रांच हैं जो क्लास टेन तक कवर किया जाता है इंडिया के किसी भी स्टेट में। तो सबसे पहले आता है अंक गणित, इंग्लिश में इसे अरिथमेटिक कहते हैं। हिंदी का नाम जो है वो काफ़ी क्लियर है, अंक गणित, मतलब इसमें अंकों की पढ़ाई की जाती है, जैसे कि एक दो तीन चार ये अंक संख्या और उनके जोड़ घटाव गुना या भाग, उसे कहते हैं अंक गणित, अरिथमेटिक। इसी के अंदर profit loss, simple interest, discount, ये सारे सवाल आ जाते हैं। दूसरा आता है बीज गणित, एल्जेब्रा। इसका भी हिंदी नाम बड़ा सटीक है, बीज गणित। बीज का मतलब होता है सीड। सीड वो चीज़ है जिससे पूरा पौधा विकसित होता है। तो यदि आप बीज गणित समझ लिए तो आप मैथ्स का हर एक चीज़ को समझ सकते हैं, बीज को, सीड को। बीज गणित के अंदर हम संख्या के अलावा अज्ञात संख्या एक्स वाई जेड से दिखाया जाता है या ए बी सी से, उसके विषय में जानते हैं। बीजगणित में भी जोड़ घटाव गुना भागा और साधारणतः बाकी सारे चीज़ जो लसा मसा पढ़ाया गया था वो सारा बीजगणित के अंदर आता है। बीजगणित का मेन सिद्धांत जो है वो है एक्स वाई जेड पे चलता है, ए बी सी पे, उसका जोड़ घटाव गुना भागा अच्छा से आना चाहिए। तीसरा आता है ज्यामिति, जिसमें हम लोग रेखाओं, बिंदु या समतल में बने चित्रों के विषय में पढ़ते हैं, उसे कहते हैं ज्यामिति। ज्यामिति में साधारणतः हम लोग ज्यामितिक चित्रों के विषय में पढ़ते हैं। ये दो भागों में बांटा जा सकता है, एक को बोलते हैं निर्मेय मतलब कंस्ट्रक्शन, और दूसरा प्रमेय। प्रमेय मतलब थ्योरम्स, अधिकतर थ्योरम भर्ती रहता है इसमें। इसके बाद कहीं-कहीं पर ज्यामिति का और एक भाग जिसे कहते हैं स्थानांक ज्यामिति, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, स्थानांक ज्यामिति, मतलब ग्राफ पेपर पे या नंबर्स में ज्योमेट्री को यदि बताया जाए तो किस तरह बताया जाएगा, वो है स्थानांक ज्यामिति। साधारण ज्यामिति से थोड़ा अलग है, इसमें मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके हम लोग ज्यामिति के रिजल्ट उत्तर पर पहुंचते हैं। इसके बाद आता है क्षेत्रमिति, मेंसुरेशन। इसके अंदर हम लोग परिसीमा, क्षेत्रफल के विषय में पढ़ते हैं, त्रिभुज, चतुर्भुज या दूसरे और ज्यामितीय चित्रों का क्षेत्रमिति, उसके एरिया, पेरीमीटर के विषय में पढ़ते हैं, इसे कहते हैं मेंसुरेशन।
क्लास टेन तक पढ़ाने वाले और एक ब्रांच में आता है सांख्यिकी या स्टैटिस्टिक्स, जिसमें नंबर्स के विषय में नंबर्स का एवरेज निकालना, मीन निकालना, मीडियन निकालना, उसका टेबल बनाना, वो आ जाता है सांख्यिकी के अंदर। तो साधारणतः ये तीन, चार, पाँच, छः, करीबन छः ब्रांच है जो क्लास टेन तक पढ़ाए जाते हैं। एक और ब्रांच आता है जिसे कहते हैं त्रिकोणमिति या ट्रिगोनोमेट्री, जिसके अंदर त्रिभुज के भुजाओं और कोणों का संबंध के विषय में बताया जाता है। धन्यवाद दोस्तों।